नाय dubbed ने तरहूं किसमें हमें प्लेक हैं कि तौदीर के छीन लेजियों करें ज़रुक हैं में ऊस्लिय आपने बात करिंगे अपने इस वीडियो करते। सबसे पहले मैं आपको एक चीज बता देना चाहूँ कि firstly not all fats are culprits सारे fats हमारे दुश्मन नहीं होते जैसे ही जब हम fats का नाम सुनते हैं तो हम उसको avoid करने कोशिश करते हैं हम उससे छुटकारा पाना चाहते लेकिन ऐसा नहीं होता सारे fats हमारे दुश्मन नहीं होते और सबसे पहले मैं आपको एक बात clear कर दूँ कि आज के वीडियो हम अपने body fat के बारे बात करने वाले body fat मतलब जो हमारे body के अंदर होता है हम dietary fat के बारे बात नहीं करने वाले dietary fat मतलब जो fats हम खाने में खाते हैं उसको dietary fat बोलते है सो इस पर बिल्कुल confuse मत होईएगा हम यहां body fat के बारे बात करेंगे आज हमारे body के अंदर मेली दो तरह के body fat होते है जिसमें से पहला है essential fat और दूसरा है non essential fat इन दोनों के बारे हम एक एक करके बात करेंगे सबसे पहले हम बात करते है essential fat जैसी कि आप इसके नाम से ही guess कर पा रहे होंगे essential मतलब body को चाहिए एक तरह से बोल सकते हैं body को चाहिए ही चाहिए body इसके बिना survive नहीं कर सकती हम मर जाएंगे अगर हमारी body के अंदर essential fat नहीं होगा तो क्योंकि essential fat हमारे body में बहुत सारे physiological and psychological functions परफॉर्म करते हैं यह हमारे body में reproduction के लिए चाहिए fertility के लिए चाहिए temperature को regulate करने के लिए चाहिए हमारे body के अंदर vitamin को absorption के लिए चाहिए in short कहूं तो हमारे life को maintain करने के लिए हमें essential fat चाहिए ही चाहिए according to American council of exercise male की body में, man की body में 2-5% essential fat होना चाहिए वहीं women की body में 10-14% essential fat जरूर होना चाहिए ताकि हमारे सारे organs अच्छे से function कर सके हमारे body को maintain कर सके essential fat हमारे brain में होता है हमारे bone marrow में होता है हमारे nerves में होता है हमारे organs को जो membrane protect करता है उसमें essential fat होता है so इसलिए हमारे body को यह essential fat चाहिए ही चाहिए शायद आपके माइंड में इस समय कोशन चल रहा हुआ कि men की body में सिर्फ 2-5% essential fat चाहिए वही women की body में 10-14% essential fat चाहिए तो ऐसा क्यों होता है तो ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जो women की body होती है वो hormonal wise और structure wise men की body से थोड़ी सी different होती है क्योंकि women को child wear करना पड़ता है बच्चे पैदा करने पड़ते हैं और women के जो breast होते हैं mainly fat cells से बने होते हैं इसकारण उनकी body को जादा amount में essential fat की जरूत होती है अब बात करते हैं non-essential fat की जिसको हम stored fat भी बोलते हैं यह हमारे body के अंदर stored होता है अब होता है कि हमारे body का एक mechanism होता है जिससे करने जो भी extra calories आप खाते हैं आप consume करते हैं like dietary fat consume करते हैं जो भी आप चीजे यह खाते हैं अगर इनकी calories utilized नहीं हुई burn नहीं हुई कहने का मतलब अगर यह काम में नहीं आई तो हमारी body क्या करती है इन extra calories को store करके रख लेती है अपने पास ताकि future में जब भी इन calories की जरूद पड़े जब भी energy की जरूद पड़ी तो इस store से वह निकाल सके इन सारी चीजे को store करने के लिए हमारे body का करती है इनको fats में convert करती है जिसको हम stored fat बोलते हैं और यही stored fat हमारे body के edipose tissues में जाके store हो जाते हैं हमारे skin के नीचे एक layer होती है जहां पर edipose tissues पाय जाते हैं उनमें stored हो जाती है तो इसी को हम stored fat बोलते हैं यह non-essential fat बोलते हैं अगर यह stored fat थोड़े से amount में है कम percentage में है कम amount में body में present है तो आपके लिए ठीक है क्योंकि यह आपके body temperature को regulate करते हैं आपके जो vital organs है उनको cushion provide करते हैं उनको sudden jerk से बचाते हैं अगर आपके body में थोड़े amount में stored fat है तो जो एक ध functional function करते हैं लेकिन अगर यह stored fat जाद amount में है इनका percentage हमारी body में बहुत जादा है तो यह आपके लिए बहुत खतरनाक भी हो सकते हैं क्योंकि आपको बहुत सारी बिमारिया देते हैं जैसे की heart attack, diabetes, stroke, high blood pressure, liver diseases, hormonal imbalance, pregnancy complication और even cancer भी so अपने stored body fat को कम रखिए एक certain level में रखिए ताकि आप lifelong healthy रह सके lifelong fit रह सके और यह certain percentage कितना होना चाहिए certain stored body fat का percentage कितना होना चाहिए इसके वारे detail information दूँगा मैं अपने next video में तो में शो में चैनलों को subscribe कर लें, hit the bell आगें ताकि वो वीडियोस आपसे miss नहों और जो stored body fat होते हैं या भी बहुत सारे तरीके होते हैं जैसे visceral fat हो गया, subcutaneous fat हो गया, जैसे अगर मैं visceral fat के बारे बात करूं तो यह आपके intra-abdominal fat होते हैं असलब जो आपके tone में fat आता है, जो आपके belly में fat आता है, यह visceral fat ही होता है, इनको निकालना, इनको कम करना बहुत मुश्किल होता जाता है, क्योंकि एक तरह के deep fat होते हैं, वहीं दूसरी तरह यह आपके जो organs हैं, like liver हो गया, kidney हो गया, pancreas हो गया, heart हो गया, उसके चारों जमा हो जाते हैं, और इनको निकालना, इनको कम करना बहुत मुश्किल हो जाता है, so make sure आप इस तरह के fats को अपने body के अंदर ना इकठा होंदे, क्योंकि यह deep fat है, इनको निकालना, इनको कम करना बहुत मुश्किल हो जाता है, वहीं जो हमारे body में subcutaneous fat होता है, या हमारे प तरहते हैं यह मेली तरह नहीं आपकी ऐश्टा कंते हैं, जो भी होग आप परशानी ती जेलते हैं, इसा के नहीं होता है, यह ऑचे के सल्सक्षा के लिए आला हैं वहीं, जो वाए जो हमारे ठोल से यह हमारे लिए तरह से ज्लाम में प्रेजन होगेे लिटे recognize को हमारे बॉड़ी के घंचर करते हैं यह केलरी को बखर करते हैं है ताकि हमारे बॉडी को एनरडी मिल सके हमारे बॉड़ी का को इलवेट कर सके हैं यी आपके या डानी वॉड़ी में प्रेजर होते हैं वहीं जो आप के ap sleep वही जो beach fat cells है, इनकी functioning brown fat cells और white fat cells के बीच में होती है, मतलग यह कुछ काम brown fat cells का भी करते हैं, और कुछ काम white fat cells का भी करते हैं. So हमारे body में जो भी fat present है उसमें यह तेनों तरह के fat cells present होते हैं, लेकिन इनका percentage vary करता है, किसी particular fat में जो white fat cells है वह जदा होते हैं, किसी में brown fat cells जाता होते हैं तो इस तरह से variation होता रहा है So, आज के वीडियो में ताही I hope आपको सारी information बहुत पसंद आई होगी अगर आप अपने fat burning को maximize करना चाहते है अपने fat को burn करना चाहते है अपने stored body fat को reduce करना चाहते है तो मैंने इसके लिए बहुत सारे वीडियो बनाए है उसका लिंक आपको नीचे description box से मिल जाएगा आप वहाँ से सरूर चेक करें और वीडियो अच्छा लागा तो वीडियो पे like, comment करना ना भूरे इससे मेरा हौसला बढ़ता है कि मैं इसी तरह की classified information आप तक हमेशा पहुंचाता रहूं Thanks for watching, stay healthy, stay fit, bye चेहन